Hello guys, welcome back to our channel, मैं हूँ विक्रान शर्मा, बहुत बढ़ी निउस निकल के आ रही है, वो जो डिवैलुएशन का एक दौर चला था, उसके बीच ये निउस इतनी अच्छी है कि आपका सुनके मन खुश हो जाएगा SDFC Swiggy Credit Card, पहले सी बहुत अच्छा credit card था, बट फिलाल उस पे SDFC Bank ने एक ऐसा upgrade इंट्रोड्यूस किया है, कि अब question ये बन जाता है कि Is it the real king of all cashback credit cards in India? क्या ये cashback SBI card and SDFC Millenia credit card को भी आप पीछ चोड़ देगा, क्योंकि जो इस credit card पे upgrade किया गया है, वो massive level का है, अब तक आप लोगों को इस credit card से सिर्फ A की शिकायत थी, कि ये जो credit card आपको 10% का cashback आपके Swiggy Spends, चाहे वो Instamart है, Swiggy Dine Out है, या फिर Swiggy से and 5% का cashback जो आप online transactions पे earn करते थे and 1% का जो cashback आप other categories पे earn करते थे, वो सिर्फ आपके Swiggy के wallet मेड किया जाता था, जिसको सिर्फ आप Swiggy पे use कर सकते थे, but 21st June 2024 से इसका reward structure बिलकुल change होने जा रहा है, अभी तक ये जो cashback आप अपने wallet में receive करते थे, अब ये directly हर महीने आप के statement में adjust होके आया करेगा, तो ये जो 5% का cashback आपको online spends पे देता है and 10% का आपको Swiggy, Insta Mart याने के आपके grocery spend पे देगा, 10% का आपको food पे देगा, 10% आपके dine out पे देगा और वो भी सिर्फ 500 रुपीज के joining और annual fee के साथ, और जहां बहुत अच्छे chances है, बहुत सारे लोगो मैंने कल मेरा एकदम से दिल खुश हो गया कि इतने सारे devaluation देखने के लिए मिल रहे थे, finally एक अच्छी news आई, अगर आपके पास SDFC सुगी credit card है, तो आपकी तो बले-बले हो चुकी है, अगर नहीं है, तो जल्दी से apply कर लीजे, description में लिंक के आप से आप SDFC bank सुगी credit card apply क कर पाएंगे, cashback SBI credit card से आप हर महीना 5% cashback and 1% cashback डोनों की total category को मिला के 5000 रुपीज हर महीने save कर पाते हैं, बट वहां का जो drawback है वो यही है कि maximum आप 5% तक cashback ले सकते हैं, चाहे आपके grocery spends है या फिर other online spends है, बट SDFC सुगी credit card जो है यह आपको 10% का straight cashback देखा आपके, जो सु food order करेंगे, और यह हर महीना आप 1500 रुपीज तक save कर सकते हैं 10% category पे, और बाकी 5% cashback यह देता है आपको online spends पे, चाहे किसी भी e-commerce website पे जाके, आप इस credit card से spend कीजे, आपको वहां पे 5% cashback मिलेगा, यहाँ पे भी जो threshold है, हर महीने का maximum वो 1500 रुपीज है, तो 1500 रुपीज आपके online spends होंगे उस पे, और 1% का cashback देता है यह आपके other offline and online spends पे, जिस पे आप maximum 500 रुपीज हर महीना save कर सकते हैं, तो total आप इस card से save कर पाएंगे, 3500 रुपीज, and on the other hand, cashback SBI card आपको देता है 5000 रुपीज, cashback SBI card आता है 999 के joining or annual fee के साथ, और यह जो Swiggy SDFC credit card mostly लोगों को free मिला है, अभी recently, आप भी जाके check कीजेगा, और अगर आपके पास यह card paid है, तो सिर्फ 500 रुपीज के joining or annual fee के साथ, यह credit card आपको मिल जाता है, तो 500 रुपे, एक साल का देके, 3500 रुपे, हर महीना की saving, आप इस credit card से कर सकते हैं, जहां cashback SBI card पे आपको maximum 5% का cashback मिलता है, SDFC Swiggy पे आपको मिलेगा 10% का cashback, और जो आपके grocery spends होते हैं, वो एक अच्छा खासा spend होता है, मंतली का, अगर आप घर के जिम्मेदारियों को उठाते हैं, तब, तो 10% का cashback और कोई ऐसा credit card नहीं दे रहा, इतनी अच्छी capping के साथ, तो cashback SBI card के बाद, SDFC Swiggy credit card is one of my favorite credit cards, और और बाकी आपके जो spends होते हैं, उस पे सिर्फ 1% का cashback मिलता है, और maximum हर महिने का 5% वाली category और 1% वाली category में maximum सिर्फ 2,000 रुपे तक cashback आप सेव कर सकते हैं, 5% पे 1,000 और ये card देगा आपको 10% Swiggy पे, 5% online पे, 1% बाकी other spends पे, हर महिने के saving होगी साढ़े 3,000 रुपे, और SDFC मिलेनिया में होती है, सिर्फ 2,000 रुपे, SDFC मिलेनिया आता है, 1,000 रुपे के साथ, और ये आता है, सिर्फ 500 रुपीज के साथ, so it is direct killer of SDFC मिलेनिया credit card, अगर ये वाला credit card आपके पास है, तो SDFC मिलेनिया का तो अब कोई फायदा नहीं आपको लेने का, but cashback SBI card और SDFC Swiggy credit card क अगर आप अपने पास रखते हैं, तो आपके online spends और other spends के लिए दोनो credit card आपस में मिलके आपके लिए वर्दान सावित होंगे, अगर आप 5% और 10% हर महीना बचत करना चाहते हैं, आपके dinings पे and online spends पे, 21 जूम 2024 से पहले जो आपके Swiggy wallet में money add होता था, as a cashback, उसकी validity होती थ directly आपके जो statement है, उसमें adjust होके आजाए, तो अभी तक जो इस credit card का सबसे बड़ा drawback था, अब वही इसका सबसे positive side बन चुका है, तो SDFC Swiggy credit card is a must have credit card in 2024, यह जो 1% वाला cashback है, आपको fuel, rent, EMI, wallet, jewelry and government related transactions पे नहीं मिलेगा, और जो 5% वाली online category है, आप list देख सकते हैं, इस पे ज eligible, जो inclusive MCCs हैं, जहां पे आपको cashback मिलेगा, वो सारी की सारी list दी गई है, codes के साथ तो आप देख सकते हैं, कि आपके online, जो spends होगे, उन पे जो 5% का cashback आपको किन-किन categories पे मिलेगा, basically आपके जो flights and hotel bookings होगे, उस पे आपको 5% का cashback नहीं मिलेगा, बाकि other जो online spends आपके होते ह complimentary free मिल जाती है, तो अगर ये credit card आपको मिल जाता है, तो भईया, आपकी तो बले-बले हो चुकी है, तो आपको अपने जो online spends and dining spends है, उस पे अच्छी खासी बचत करने का, अब SDFC Swiggy credit card से मौका मिलेगा, अगर आपके पास SBI Cashback credit card और SDFC Swiggy credit card का duo है, तो भईया, फिर तो आ अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजेगा, जिनको घर के लिए groceries purchase करनी होती है, या फिर डाइनिंग पे बहुत ज्यादा spend करते हैं, स्विगी से, उनका आता ही रहता है, घर पे कुछ नहीं कुछ आप चेक करते होंगे, पोडोसी के घर पे क्या रहा है, तो येस, अगर ऐ ऐसा है, तो उन सभी दोस्तों के साथ ये वीडियो जरू शेयर कर दीजेगा, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक अपना धियान रखेगा, बाइ-बाइ